बहुत बढ़िया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपको इसे देखकर याद आ रहा है कि किसी भी लिखे हुए सेंटेंस में एक फाइनाइट Verb आने वाली नॉन फाइनाइट Verb के पैटर्न को डिसाइड करती है। तो इसी के बेसिस पर हम लोग एक काम करते हैं, जो पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा उस चीज़ को मैं रिवाइज करा देता हूँ। मैं कुछ एक सवाल आपके सामने लिखूंगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। मैं आपके सामने कुछ एक सवाल लिखूंगा, आप उन क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, आप अपने आंसर्स जचाइएगा, थोड़ी सी रिवीजन होगी, फिर मैं उस कहानी को थोड़ा आगे लेकर चलूंगा, ठीक है ना जी। देखो बच्चों, मैंने आपके सामने सात सवाल लिखे हैं। जितना प्यार से समझने की कोशिश करोगे उतनी चीजें मजेदार लगेंगी, आपको सीखने में मजा आएगा।
बनाओ भाई, बनाओ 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 बनाओ, बहुत बढ़िया। चलिए जी, देखो बेटा पुरानी बात याद आ गई है, फाइन। आओ अब इनको थोड़ा सा वेरीफाई कर लेते हैं बच्चों, ठीक है। <clears throat> अ, लिखा हुआ है हमारे सामने जो सेंटेंस लिखा है, रवीना हैज डिसाइडेड ब्लैंक लिखा हुआ है हेल्प हर ब्रदर, और उसके बाद लिखा है सोल्व द प्रॉब्लम्स। तो भाई इस लिखी हुई फाइनाइट Verb की वजह से हम लोगों ने आगे यूज करने का काम किया इन्फिनेटिव। ये पिछली क्लास में हम लोगों ने लिखा था, आज हमें इसकी वजह समझ आएगी जैसे जैसे हम चीजों को आगे बढ़ाएंगे तो हमें इसकी वजह समझ आएगी कि इसके अंदर क्या करेक्शंस हम कर सकते हैं, ठीक है। आगे हम देखने का काम करते हैं टू हेल्प हर ब्रदर। उसके बाद देखो बेटा, हेल्प अपने आप में एक ऐसी बेर इन्फिनेटिव लेकर आने वाली फाइनाइट Verb बन जाती है कि यानी कि जिसके बाद हम आने वाली जो भी Verb लिखें वो अपने आप में बिना टू के यूज होने वाली बात करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, she has seen her friends. आप जानते हैं कि ये तो बेर इन्फिनेटिव लेकर आने वाली Verb है, तो हमने इसके ठीक बाद सिर्फ और सिर्फ लिखा डिस्कस। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं, <clears throat> आरिफ हैज बीन मेड। भाई एक बार बड़े ध्यान से ये सोच के बताओ, देखो ये तो हमें पता ही है कि ये बेर इन्फिनेटिव की Verb है, मुझे ये बताओ ये एक्टिव लिखा है या पैसिव लिखा है? देवियों, देवताओं, दोस्तों, साथियों, एक बार बस मुझे ये बता दो, ये लिखी हुई जो हमारे सामने सेंटेंस का स्ट्रक्चर है ये एक्टिव है या पैसिव है, क्योंकि इसके बेसिस पर खेल समझ में आएगा।
बिल्कुल ठीक कहा सभी बच्चों ने, ये सब के सब पैसिव वॉइस हैं और पैसिव होने की वजह से ही एक बच्चे ने तो आगे का आंसर भी बता दिया कि सर यहाँ टेक नहीं, हमें टू टेक लेकर चलना होगा। बड़ी अच्छी बात है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देखते हैं, शी विल लेट। अच्छा भाई, अच्छा मैं अगर आपको याद दिलाऊं, मैं अगर आपको याद दिलाऊं, ये जो लेट है एक गद्दार Verb है, बताओ क्यों? देखो कितनी बातें याद है आपको पिछली क्लास की, बताओ जरा, ये जो लेट लिखी हुई Verb है ये गद्दार है, बताओ क्यों गद्दार कहूंगा मैं इसे, बताओ। लेट एक गद्दार Verb है, क्यों? शाबाश, याद आ गया आप लोगों को, शुक्रिया दोस्तों, क्योंकि ये अपने आप में चाहे एक्टिव में हो चाहे पैसिव हो, इसके बाद हम हमेशा एक बेयर इन्फिनिटिव ही लेकर चलते हैं, ठीक है ना भाई? हाँ या ना? बात बिल्कुल ठीक कही अरुण भाई आपने, बिल्कुल ठीक बात कही भाई, ठीक है ना जी, शाबाश अमित बेटा, बिल्कुल ठीक बात कही आप लोगों ने, दोनों बातें अच्छे से पढ़ी हैं। अब इस क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स को थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं। I know दोनों तरफ लिखा है, ये हमारे सामने लिखा एक क्वेश्चन वर्ड, ठीक है जी। अब इस लिखे हुए सेंटेंस के अंदर सोचकर बताना, बताओ जरा फाइनाइट Verb लिखूं या नॉन फाइनाइट Verb लिखूं, इधर बताना सोच के फाइनाइट Verb लिखूं या नॉन फाइनाइट Verb लिखूं, बताओ जरा। क्वेश्चन फाइव और सेवन के आंसर्स को बनाने से पहले आपको रीजन तक पहुंचाना चाहूंगा। हम्म, इसके आंसर तक ले जाने के लिए पहले एक बार आपको रीजन तक लेकर जाना चाहूंगा। मुझे सोचकर ये बताओ बेटा, क्वेश्चन नंबर फाइव में यहां मुझे क्या लिखना होगा, फाइनाइट Verb या नॉन फाइनाइट Verb? और क्वेश्चन नंबर सिक्स में सोचकर मुझे ये बताना यहां पर क्या लिखनी होगी मुझे, फाइनाइट या नॉन फाइनाइट Verb? शाबाश शाबाश शाबाश। अच्छा एक चीज महसूस करना अब आप लोग, एक चीज महसूस करना, पिछली क्लास में, पिछली क्लास में आप में से किसी भी बच्चे को अगर डांट पड़ी होगी तो आज की क्लास में उस बच्चे के सारे आंसर्स ठीक हो रहे हैं, है ना? पिछली क्लास में जिस भी बच्चे को डांट पड़ी थी अपने उल्टे सीधे आंसर्स की वजह से, आज उसके आंसर्स ठीक बन रहे हैं। दो फायदे हुए, डांट की वजह से रिवीजन भी लगाई और डांट लगने की वजह से चीजें दिमाग में भी रखी हैं। क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? मेरी बात से सहमत है तो यस सर कह दो, ठीक है भाई। तो आपने इस क्वेश्चन वर्ड के बाद लिखा हुआ देखा सब्जेक्ट, भाई हाँ है ना, मैं ठीक कह रहा हूँ भाई? अगर सब्जेक्ट लिखा हुआ है तो ये तो अपना एक सेंटेंस बनता है, फाइनाइट Verb के नतीजे मुझे इसे टेंस के अकॉर्डिंग यूज करना होगा। अरे भाई हाँ है ना, मुझे यहाँ पर इसे टेंस के अकॉर्डिंग यूज करना होगा। तो टेंस के अकॉर्डिंग अगर हम इसे यूज करेंगे दोस्तों, टेंस के अकॉर्डिंग हम इसे अगर यूज करेंगे तो तो कोई दिक्कत है ही नहीं। आपने इधर देखा प्रेजेंट, तो आप यहाँ पर चाहे सेड कह लो, चाहे सेज कह लो, कुछ भी कह लो, टेंस के अकॉर्डिंग आप इसे यूज करने वाले हैं भाई, हाँ के ना, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, हाँ है ना। अब देखो यहाँ इस सवाल में क्या हुआ, इस क्वेश्चन वर्ड के ठीक बाद कोई सब्जेक्ट नहीं लिखा है, हाँ या ना। इसके बाद कोई सब्जेक्ट नहीं लिखा, जब सब्जेक्ट ही नहीं लिखा है तो हमें बेचारे को इस लिखे हुए सेंटेंस को अपने आप में पूरा करने के लिए बना दिया क्या चीज, इन्फिनेटिव, हाँ के ना। अब आओ मेरे भाई क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पे। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का आंसर बनाने में तो मुश्किल नहीं है। रिया वांट्स, तो आपने देखा वांट के बाद तो सर इन्फिनेटिव हम लगाने का काम करते हैं भाई, हाँ है ना। अब सवाल ये उठता है इस लिखे हुए ब्लैंक में आप क्या लिखने वाले हैं, इस लिखे हुए ब्लैंक में क्या लिखने वाले हैं, आप टू राइट को लिखने वाले हैं या सिर्फ राइट को लिखने वाले? चलिए अपना विचार बताएं फटाफट से बेटा, अपना विचार बताएं, आप क्या कहना चाहते हैं। बताओ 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 बताओ, शाबाश, बिल्कुल आंसर मिल गया। अब थोड़ा सा इसे ध्यान से समझो बेटा, कहानी में क्या ट्विस्ट आ गया है, कहानी में क्या ट्विस्ट आ गया है, इस बात को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। हम लोगों को देखने को नजर आ जाता है कि किसी भी लिखे हुए सेंटेंस के अंदर दोस्तों, किसी भी लिखे हुए सेंटेंस के अंदर हम पहले हिस्से में भले ही इन्फिनेटिव लिखें, क्या चीज लिखें, इन्फिनेटिव लिखें, ठीक है ना, लेकिन कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका हमें खास ध्यान रखना होगा दोस्तों, जिन्हें हम किसी शब्द की कैटेगरी में रखना होगा। और ये खास शब्द किस तरीके के हुए, सेंटेंस के अंदर एंड लिखा हुआ हो, और लिखा हुआ हो, देन लिखा हुआ हो, चाहे इसकी जगह एक्सेप्ट लिखा हुआ हो, चाहे इसकी जगह बट लिखा हुआ हो, इनके अलावा किसी भी शब्द की अगर हम बात करते हैं मेरे भाई, तो इन शब्दों की खूबसूरती इस बात पर निर्भर करती है कि हम इसके ठीक बाद टू इन्फिनेटिव लेकर नहीं चलते, क्योंकि टू इन्फिनेटिव लिखने का मतलब ये तो इन शब्दों का पर्पस बताना शुरू कर देगा, हाँ है ना। इसीलिए हम इस टू को हटा देते हैं और ये अपने आप में बेर इन्फिनेटिव ही लेकर चलता है। एक एग्जाम्पल और लिख लेता हूं, जैसे अगर मैं आपके सामने कहा <clears throat> एक बार जरा इनके आंसर्स बनाने की कोशिश करना भाई। चलो सुबह की क्लास भी रिवाइज करा देता हूँ। ले भाई मेरे तीन सवाल लिखे हैं, मेहनत करनी है जी, मेहनत करनी है। कुंदन बेटे पढ़ाई में ध्यान दे। शाबाश।
चलो तो भाई बहुत बढ़िया आंसर हो गई। इन लिखे हुए सवालों के जवाब तैयार कर लेते हैं। सवालों में क्या खास बात हो गई है? She wished. अब किसी इंसान ने अगर उम्मीद की है, इनफैक्ट हम इसके ठीक बाद इन्फिनेटिव लिखते हैं, ये हम लोगों ने पढ़ा है, इसकी वजह भी थोड़ी देर में ही आप लोगों को समझ आ जाएगी, घबराने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आगे लिखा हुआ रेदर देन, ठीक है ना जी। अब इस देन का पर्पज हम नहीं बता रहे हैं, इसी बात को कंटिन्यू करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, इसी के लिए बेर इन्फिनेटिव आगे कंटिन्यू किया। अब इस सवाल को देखते हैं, करण डिड नथिंग बट। देखो बच्चों, आपके पेपर में ये क्वेश्चन कई बार दिया हुआ है, इसका थोड़ा ध्यान रखें और इसके लिए बेर इन्फिनेटिव लेके चलें। अच्छा भाई, इस लिखे हुए सवाल में थोड़ा बताओगे, ये आप लोगों ने मॉडल एक्सिलरीज की क्लास में पढ़ा है, बताओगे इस सवाल में क्या गड़बड़ कर दी है मैंने? आप कहोगे सर आपने भयंकर गड़बड़ कर दी है। और गड़बड़ क्या हो गई? मीनू आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट है, कैन आप लोगों की एक मॉडल एक्सिलरी के नाते हेल्पिंग Verb है। अब आप एक चीज जानते हैं कि हेल्पिंग Verb के बाद तो फाइनाइट Verb आएगी और फाइनाइट Verb के साथ हमें इस किसी टू की जरूरत नहीं है। आया ना? रीजन क्लियर है बेटा? बिल्कुल ठीक है अनुज बाबू, बिल्कुल ठीक है भाई, सेट हो गई जी बातचीत, कोई दिक्कत तो नहीं है, है ना भाई? चलो ये बात अपनी क्लियर है। अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को आगे लेकर चलना चाहूंगा और इस बात को थोड़ा सा गौर से देखें, सीखें और समझें, ठीक है भाई। अब देखो बच्चों, अब यहां तक तो हमने इन्फिनेटिव्स के ही एस्पेक्ट्स को समझने का काम किया। अब मैं आपके सामने बात करना चाहूंगा एक दूसरी चीज की तरफ। देखो बच्चों, पढ़कर देखो ये क्या लिखा है, पढ़कर देखो मेरे भाई क्या लिखा है। इसे हम कहते हैं जेरंड। क्या कहते हैं मेरे भाई? जेरंड। अच्छा फटाफट से एक बार याद दिलाओ इस बातचीत को कि भाई ये आपके हिसाब से जो जेरंड होता है इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। पढ़ा है आप लोगों ने पिछली क्लास में, इसलिए घबराहट नहीं होनी चाहिए कतई, ठीक है। एक बार मुझे फटाफट से आप लोग याद दिला दो मेरे बच्चों कि जो जेरंड होता है इसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसे होता है, बताओ जरा फटाफट से। जे, जेरंड का स्ट्रक्चर क्या होता है बताओ जरा। अच्छा भाई देखो, हमारे बच्चे बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, ठीक है ना। क्लास खत्म होने से पहले एक प्यारी इन्फॉर्मेशन और आपको दूंगा मैं, क्लास खत्म होने से पहले ध्यान रखिएगा, एक प्यारी सी इन्फॉर्मेशन मैं और दूंगा आप लोगों को, मुझे याद दिला देना। देखो भाई, बच्चों ने बता दिया है बिल्कुल दिल खोल के, ठीक है ना, कि जब हम जेरंड की बात करते हैं तो इसके लिए हम स्ट्रक्चर यूज करते हैं। बिल्कुल ठीक कहा कपिल भाई, और ये हुआ फर्स्ट फॉर्म ऑफ Verb के साथ आईएनजी, ये आपने बिल्कुल सही बात की, ठीक है। अच्छा, अब मैं अगर इसको समझने का काम करता हूं तो ये भी अपने आप में काम करता है किस चीज का, नाउन का, हाँ है ना, क्योंकि Verb से बना हुआ है ये नाउन, इसीलिए इसे हम वर्बल नाउन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है जी।
हो गई बातचीत, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई घबराहट की बात नहीं है, है ना। अब आप लोगों को एक चीज पता है कि जब हम किसी सेंटेंस में नाउन को यूज करते हैं तो नाउन किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट भी हो सकता है और नाउन किसी का ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, हाँ है ना। मैंने आपके सामने एक सवाल लिखा, जरा पढ़कर देखेंगे, स्मोकिंग कॉजेज कैंसर, ठीक है ना जी। मैंने आपके सामने एक और सवाल लिखा, आई लाइक वॉकिंग। दोनों के दोनों सवालों को ध्यान से पढ़कर देखें। मैं अगर आपसे पूछता हूं मेरे प्यारे दोस्तों, मैं अगर आपसे पूछता हूं सवाल की तरह से ध्यान से देखें, मैंने आपके सामने एक सवाल पूछा, व्हाट कॉजेज कैंसर, तो व्हाट का आपने आंसर क्या दे दिया भाई, स्मोकिंग। आई लाइक व्हाट, भाई आपने जवाब दे दिया वॉकिंग। तो कुल मिलाकर ये व्हाट का जो आंसर हमें दे रहा है नाउन हुआ कि नहीं हुआ? यहाँ पर ये जो व्हाट का आंसर दे रहा है भाई ये अपने नाउन हुआ कि नहीं हुआ? अरे भाई हाँ या ना, ठीक है भाई, अरे भाई हाँ या ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। आप जरा याद करो वो अपनी भूली हुई यादें, जरा याद करो। आप लोगों ने दोस्तों एक बार याद करो वो पुरानी बात, आप लोगों ने प्रोनाउंस पढ़ा था, पर्सनल प्रोनाउन पढ़ा था, हाँ है ना। पर्सनल प्रोनाउन के दौरान एक सवाल लिखा था मैंने, पुरानी बात लिखूंगा आपको बहुत जल्दी याद आ जाएगा। एक सवाल लिखा था भाई, इस सेंटेंस में आपने क्या करेक्शन की थी, देखो आपको पुरानी बात याद आएगी। बेटे जितना सिलेबस आगे बढ़ता जाएगा आपके दिल में प्यार बढ़ता जाएगा इस इंग्लिश के लिए, आपके दिल से घबराहट खत्म हो जाएगी, आपके दिल से इस इंग्लिश को लेकर जो एक अजीब सी जज्बात होते थे वो सब खत्म हो जाएंगे। धीरे धीरे हर चीज प्यारी लगेगी। क्यों? क्योंकि आपकी क्लैरिटी खूबसूरत होती जाएगी। शाबाश, सभी बच्चों ने हिज कह दिया। तो उस समय हम लोगों ने यही तरीका बनाया था, his father did not like what, आपने कहा गोइंग। उस समय आप लोगों को यह तरीका बताया गया था कि कभी-कभी फर्स्ट फॉर्म ऑफ Verb के साथ आईएनजी जुड़कर हमें व्हाट का आंसर देता है तो ये नाउन हुआ भाई, है ना। उस समय आपको नाम नहीं बताया था कि इसका वास्तविक रूप से क्या नाम होता है, यही कहा था, हाँ है ना। फिर आप लोगों ने ये चीज तो उस समय पढ़ी थी कि जी नाउन से पहले तो हम प्रियंका चोपड़ा को यूज करते हैं। मैंने प्रियंका चोपड़ा ठीक कह दिया है? मैंने प्रियंका चोपड़ा ठीक कह दिया? आप कहोगे ना जी ना गुरुजी मजे ले रहे हो, प्रियंका चोपड़ा नहीं, पॉजेसिव केस, और इसी वजह से इस हिम को हटाकर हमने हिज लिखा था। क्या मैं ठीक कह रहा हूं? अगर किसी बच्चे को, अगर किसी को ये बात याद नहीं हो तो अपने पर्सनल प्रोनाउन घर पर नोट्स आराम से खोलकर देखना, ठीक है। अब मैं आप लोगों को रिवीजन के रास्ते भी बताऊंगा, ठीक है ना। अभी तक तो इस बात पर मैं डांटता रहा आपको कि रिवीजन किया करो, फिर बच्चे घबरा जाते हैं गुरुजी क्या रिवीजन करें, इतना सारा सिलेबस हो गया है, है ना। तो मैं आपको रिवीजन का एड्रेस भी बताऊंगा, ठीक है ना। लेकिन प्लीज आपको कसम है अपने प्यार करने वालों की, आपको रिवीजन करनी पड़ेगी, बिना रिवीजन किए तो भैया फिर काम खराब हो जाएगा, ठीक है ना।
ठीक है भाई, बहुत बढ़िया है। आज रिवाइज किया था हमने ये, वेरी गुड। तुम कहाँ से हो बेटे? बहुत अच्छे इंसान हो, ठीक है ना। तुम्हारी शादी में हम जरूर आएंगे, है ना भाई। अब थोड़ी सी बात को हम समझते हैं, अब हम थोड़ी सी बात को समझने का काम करते हैं, फाइन, ठीक है। अब थोड़ी सी बात को हम समझते हैं और चीजों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। मैं एक बार ना सुन शुरू करता हूं, कुछ एक सवाल लिखने की कोशिश करता हूं, ठीक है जी। बच्चों एक बार इस क्वेश्चन का आंसर बताना जरा। <laughs> एक कह रहा है, एक कह रहा है सर वो शादी में बुलाएगा ही नहीं। अरे भाई कोई बात नहीं, ना बुलाएगा तो कोई बात नहीं, हम यहाँ से अपना आशीर्वाद पैक करके भेज देंगे, ठीक है। बेटा इस सवाल में आपने क्या आंसर बनाया बताओगे जरा थोड़ा सा सोच के? बहुत बढ़िया। तो मैं इस लिखे हुए सवाल में एक छोटा सा, मैं इस लिखे हुए सवाल में एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करना चाहूंगा, ठीक है ना। और मैंने क्या किया, मैंने इस लिखे हुए सवाल के अंदर देखो अभी आप सभी अपना आंसर दे रहे हो डिसाइडेड, मैंने इसके लिए आपके सामने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया और एक्सपेरिमेंट क्या है, इस डिसाइडेड को हटाकर मैंने यहां पर लिख दिया मेरे भाई स्टॉप्ड, तो आपका आंसर क्या होगा? मैंने मेरे दोस्त यहां लिख दिया क्या चीज, स्टॉप्ड, तो आपका आंसर क्या हो गया? आपको पिछली क्लास का एक्सपेरिमेंट याद आएगा, बताओ बताओ बताओ। हम्म, शाबाश दीपक, बहुत बढ़िया। अरुण मेरे भाई बहुत बढ़िया। इंदर, अनुज शाबाश, शाबाश योगेश, राधे, प्रभात, अमित, गजब हो गया भाई साहब, कतई गजब हो गया। हर्षिता बहुत बढ़िया बेटे, सब खतरनाक हो गए। सभी ने कहा कि सर अब यहाँ पर पेइंग लगा दो, ठीक है ना जी। इसका मतलब क्या समझ में आया, कहीं ये बात वहीं पर तो नहीं लेकर आ गया कि कुछ ऐसी फाइनाइट Verb होती हैं जो नॉन फाइनाइट Verb के पैटर्न को डिसाइड करती हैं? भाई हाँ है ना, तो फिर तो मैं नियम लिख सकता हूं और वो नियम क्या होगा, नियम तैयार कर दिया हमने, following finite verbs are followed by, following finite verbs are followed by first form of verb के साथ हमने क्या चीज को जोड़ दिया, आईएनजी फॉर्म ऑफ Verb को जोड़ दिया, हाँ है ना। कायदे से इनका अपने आप में नाम क्या है भाई, जेरंड है, हाँ है ना। एक काम करता हूँ, कुछ वर्ब्स की ना मैं यहाँ पर लिस्ट बना देता हूँ आपके सामने, जैसे मैंने कुछ एक वर्ब्स लिख देनी है, आपको पता चल जाएगा ये कुछ पड़ी पड़ी लगती हैं, ठीक है ना जी। Start, stop, admit, involve.
डिनाई, ठीक है जी। अगर हम कहें इसी में इन्वॉल्व तो मैंने लिख ही दिया आपके सामने, है ना। लाइक, लव, हेट, हेट का सिनोनिम पूछ रहे ना कोई तो डिटेस्ट मार्क कर देना, ठीक है ना जी। माइंड, मिस, ठीक है ना। आ, और क्या लिखें हम इसी के अंदर, चलो रिस्क, इसमें और क्या लिखें हम, लिख दिया हमने सजेस्ट लिख दिया। ऐसी ऐसी कई सारी वर्ब्स है, इनकी वजह भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आखिर क्यों होता है इन्हीं वर्ब्स के साथ ये वाला व्यवहार, ठीक है ना जी। इनको भी हम समझेंगे कि आखिर ऐसा क्यों होता है, ए मेरे दिल तू क्यों रोता है, ठीक है, बताएंगे हम, इनकी चिंता नहीं करनी है, ठीक है ना जी। चलिए, तो इन सभी सवालों में अगर मान लो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं लिख लेता हूं। मान लीजिए मैंने एक सवाल आपके सामने लिखा, Mansi <clears throat> missed blank join the class, क्या कहना चाहिए हमें? कोई मुश्किल बात नहीं है, अब मुश्किल बातों को आसान बनाने का वक्त आ गया है, ठीक है भाई। तो आपने कहा सर कोई दिक्कत नहीं है, हम इस लिखी हुई Verb के अकॉर्डिंग अगर ये हमारी फाइनाइट Verb है तो आने वाली जो भी हमारी नॉन फाइनाइट Verb है उसे हम जेरंड कैटेगरी में यूज करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई, हाँ है ना। चलिए अब मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चंस लिखूंगा, इन क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से आपको देखना है और पिछली क्लास से लेकर अब तक जो भी आपने याद किया है, ठीक है ना, जो भी आपने याद किया है उस याद करने वाली बात की वजह पर मैं लेकर जाऊंगा। अब याद करना नहीं, अब समझने का खेल शुरू होगा। लेकिन कुछ क्वेश्चंस आपके सामने जो होंगे उन्हें बहुत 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 प्यार से आप लोगों को पढ़ना है। कोलाज, स्पेलिंग को नोट करें बच्चों, कोलाज की स्पेलिंग को नोट करें। कोलाज बेसिकली एक आर्टिस्टिक पीस ऑफ वर्क होता है, यानी कि कला से संबंधित होती है चीज जिसके अंदर हम चीजों को इकट्ठे मिलाकर रूप बना देते हैं, उसका चित्र बना देते हैं। ये एक सवाल है, प्यारा सा काम आएगा, ठीक है भाई।
मैंने आपके सामने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, पहले आप इनमें तुक्के लगाएँ। तुक्के इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब तक हमें रीजन का नहीं पता उससे पहले तुक्के ही हो सकते हैं मेरे भाई। हुँ? बनाओ बनाओ बनाओ।
शाबाश। अब आप जैसे जैसे यहां पर आते जाओगे ना, आपको घबराहट होनी शुरू हो जाएगी। आप जैसे जैसे यहां पर आते जाओगे आपको घबराहट होनी शुरू हो जाएगी। यही घबराहट आपको डिफरेंस समझाएगी इन्फिनेटिव और जेरंड के बीच क्या फर्क होता है। चलो आपने इनको लिख लिया, दिमाग लगा लिया, और भी क्वेश्चंस लिख रहा हूं, ठीक है ना जी। मैंने कुछ और भी सवाल लिखे, थोड़ा मेहनत करो बेटा। बढ़िया जी, शाबाश। अब देखो जी, आप लोगों के दिमाग में एक सवाल आएगा, इनके आंसर्स तो हम बना ही लेंगे, कोई घबराहट की बात नहीं है। आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि सर आपने जब ये वाला सेंटेंस लिखा था पिछली क्लास में, आपने जब ये वाला सेंटेंस लिखा था तो आपने हमें ये चीज कहने की कोशिश की कि भाई फाइनाइट Verb आने वाली नॉन फाइनाइट Verb का पैटर्न डिसाइड करती है। डिसाइडेड है तो टू पे लिख डाला, सर स्टॉप्ड लिखा है तो आगे पेइंग लिख डाला, आपने कह दिया, हमने मान लिया, लेकिन बात में ये तो फर्क नहीं समझ में आया ऐसा हो क्यों रहा है।
बात में ये फर्क नहीं समझ में आ रहा है, ऐसा हो क्यों रहा है, इस होने की वजह क्या है। थोड़ा और रिवर्स में आ जाओ। आपने हमें इन्फिनिटिव को भी नाउन बताया था, हाँ है ना, जिसको वर्बल नाउन कहा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जगह यूज हो रहा है, हाँ है ना। फिर आपने ये सेंटेंसेस लिखे तो आपने यहाँ पर वही बात लिखी, अरे हाँ है ना। मैं अगर आपके सामने पुरानी बात लिखता हूँ, थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, फाइन, एक बार कृपया इसे ध्यान से समझने का कोशिश कीजिएगा। मैंने आपके सामने लिखा आई वांट टू स्लीप, ठीक है, और अगर इसी बात को हटाकर अगर मैं यहां लिख दूं I like, तो आप कह रहे हो सर यहां पर स्लीपिंग जचता है, है तो दोनों के दोनों नाउन, क्या इन दोनों के मीनिंग में कोई फर्क है? है तो सर दोनों के दोनों ही अपने आप में नाउन, क्या इन दोनों के मीनिंग में कोई फर्क है? बिल्कुल फर्क है भाई, दोनों के मीनिंग में फर्क है, हाँ या ना। अब इस बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना, बड़े ध्यान से समझना। मैंने आपको क्लास में भी शुरुआत में ही एक बात कही थी कि जब क्लास खत्म हो तो मुझे याद दिलाना, मुझे आपको एक बहुत अच्छी बात बतानी है। मैंने कहा था, हाँ है ना, यानी कि वो बात अभी मैंने बताई नहीं है, वो बात बताना अभी बाकी है। अरे हाँ है ना, वो बात बताना अभी बाकी है, यानी कि जो काम अभी हुआ नहीं है, होना अभी बाकी है, उस चीज को ही हम रिफ्लेक्ट करते हैं इन्फिनिटिव से। इन्फिनिटिव उस एक्शन को बताने का काम करता है, एक ऐसे एक्शन को बताने का काम करता है जो अपने आप में अनफुलफिल्ड एक्शन है, यानी कि अभी हुआ नहीं है, होना तो अभी बाकी है, हाँ है ना। अगर मैंने आपके सामने कहा है क्या आई वांट टू स्लीप, इसका मतलब क्या हुआ, मैं ये चीज चाहता हूं। क्या चाहते हो? कि मैं सोना चाहता हूं, यानी कि अभी सोने का एक्शन हुआ नहीं है। अरे भाई हाँ है ना। अब याद करो दोस्तों टेंस की बातचीत, देखो है ये अपने आप में जेरंड, क्या है मेरे भाई? जेरंड है अपने आप में जेरंड, लेकिन इसके साथ आईएनजी जैसे ही जुड़ गया तो ये बताने का काम करता है हमें एक ऐसे एक्शन के बारे में जो कि अपने आप में क्या है भाईजान, कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। ये है अपने आप में एक ऐसा एक्शन जो कैसा है, अपने आप में कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। हाँ भाई समझ में आया, यानी कि एक ऐसा एक्शन जो कि कॉन्टिन्यूअस है। भाई मुझे क्या पसंद है? भाई सोने से पहले तो कोई चीज पसंद नहीं आएगी, पसंद तो तब आएगी जब सोने का एक्शन मैं कॉन्टिन्यूअसली कर रहा हूंगा। बात समझ में आ रही है, लॉजिक समझ में आया? जेरंड हम उस एक्शन को बताने का काम करते हैं जो एक्शन अपने आप में कॉन्टिन्यूअसली चल रहा है, हाँ या ना। और इन्फिनिटिव हम उस एक्शन को बताते हैं जब भी हुआ नहीं है, होना अभी बाकी है। एक बार ध्यान दीजिएगा इस बात पर, ठीक है, एक बार ध्यान दीजिएगा इस बात पर।
ठीक है, सबसे पहले सवाल पर थोड़ा गौर फरमाएंगे। रवीना हैज डिसाइडेड, मेरे भाई उस इंसान ने डिसाइड क्या किया? डिसाइड उसने वो काम किया है जो हुआ नहीं है अभी, होना अभी बाकी है। हाँ या ना, बात समझ में आ रही है? एक्शन जो अभी हुआ नहीं है, होना अभी बाकी है। मैंने डिसाइड किया है। आप क्या कहोगे सर क्या डिसाइड किया है? तो जो आगे मैं बताऊंगा मैंने वो एक्शन करना है, ये मैंने डिसाइड किया। इधर देखो ध्यान से समझने की कोशिश करो। इस लिखे हुए सवाल में इनको छोड़ दो फिलहाल के लिए, हम लोग इन्फिनिटिव की यहां लिखा है क्या चीज, रिया वांट्स, रिया क्या चाहती है, यानी कि जो चीज वो चाहती है अभी हुई नहीं है, होनी अभी बाकी है, यानी कि वो लर्न करना चाहती है। बात समझ में आ गई है? हाँ है ना? अरे भाई बात समझ में आ गई है, बात समझ में ये आ गई है। तो अब आओ जी अपने इन क्वेश्चंस पर थोड़ा ध्यान से देखने की कोशिश करना, ठीक है। मानसी नाम का एक इंसान है जिसने क्या मिस किया, उस इंसान ने ये एक्शन कॉन्टिन्यूसली करना मिस कर दिया, ठीक है ना जी। क्या वो इंसान किसी भी क्लास को ज्वाइन करना चाहता था, यानी कि उसने वो एक्शन कॉन्टिन्यूसली करना मिस कर दिया। आप समझ रहे हैं? जैसे आपको मैं दूसरे तरीके से समझाता हूँ, ठीक है। आपने, आपने अपने दोस्त को देखा, दोस्त का चेहरा उतरा हुआ है, आपने पूछा अरे क्या हुआ? आपके दोस्त ने कहा अरे यार गोवा जाना मिस हो गया, मेरे दोस्त जा रहे हैं मैं नहीं जा पा रहा, यानी कि वो एक्शन कॉन्टिन्यूस आपकी लाइफ में होना मिस आपने कर दिया, ठीक है। अब अगर ये बातें हमें समझ आ गई हैं, ठीक है ना, ये बातें हमें समझ में आ गई तो इन सभी क्वेश्चंस के आंसर हम बनाएंगे। पहले सवाल पर रवि ने मैनेज किया, क्या मैनेज किया भाई साहब? अभी उसने हेल्प की नहीं है, हेल्प करने के लेवल को उसने मैनेज किया, इसलिए हम लोगों ने यहां पर क्या लिख डाला, ठीक है जी। और हेल्प के बाद बेर इन्फिनेटिव हम लेकर चलते हैं, तो ये हम लोगों ने बेर इन्फिनेटिव लगा दिया। क्वेश्चन नंबर टू पर आए, नैना स्टार्टेड, ठीक है ना जी। जैसे आपने अपने किसी दोस्त का चेहरा उतरा देखा, आपने उससे पूछा तूने फिर से स्मोकिंग शुरू कर दी ना, इसका मतलब क्या समझ में आया? शुरू कर दी, इसका मतलब कॉन्टिन्यूसली धुआं उड़ा रहा, तभी तो उसके चेहरे पर दिखा बेटे मुंह काला पड़ता जा रहा है, होंठ काले पड़ते जा रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर हम लोगों ने जेरंड को चिपका दिया भाई, हाँ है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें, शी केप्ट हिम, अब उस इंसान ने उसे रोका, किस लिए रोका भाई साहब? इंतजार, यानी कि इंतजार करने का एक्शन तो वो कर रहा है, तभी तो उसे रोक दिया। कोई इंसान आपके दरवाजे पर आ रहा है, आपने उसे बाहर ही रोक दिया, ठीक है ना जी। इसका मतलब क्या हुआ, वो इंसान वहां पर इंतजार तो कॉन्टिन्यूसली कर ही रहा है, इसी की वजह से हम लोगों ने क्या चीज को चुनाव में ले आया भैया, वेटिंग, हाँ है ना, आउटसाइड। क्लियर होगी बातचीत। अब वेट किया है किस चीज के लिए, आप किसी चीज के लिए वेट कर रहे हो, वेट किस चीज के लिए कर रहे हो, यानी कि वो एक्शन अभी किया नहीं है, करना अभी बाकी है। अरे हाँ है ना। चलो मैं आपसे एग्जाम्पल पूछता हूँ, हाँ भाई मोहर बाबू आप शादी की इंतजार कर रहे हो, इसका मतलब क्या समझ में आया? शुक्रिया सर।
आप शादी का इंतजार कर रहे हो, इसका मतलब क्या हुआ भाई, शादी होनी अभी बाकी है। अरे हाँ है ना, यही तो मतलब हुआ। तो इसका मतलब एंटर करना तो अभी बाकी है, तो यहाँ इन्फिनिटिव हम लोगों ने चिपका दिया। बात समझ में आई? अब इस सवाल को ध्यान से देखते हैं। आई लाइक, आप पसंद किस चीज को करते हो भाई? किसी चीज को काम करने से पहले पसंद नहीं करते, आपको वो एक्शन तब पसंद आता है जब वो चीज आप कर रहे हो। आपको फिल्म देखना पसंद है, फिल्म देखने से पहले किसी को थोड़ी पसंद आती है, है ना। आप जब फिल्म देखने का एक्शन कॉन्टिन्यूसली करोगे तब आपको वो चीज पसंद आएगी। इसी की वजह से हम इसके साथ यूज करने का काम कर रहे हैं किस चीज को, स्विमिंग को, हाँ है ना। अब यहाँ पर इसी लाइक से पहले आ गया क्या चीज, मॉडल एक्सिलरी। अरे हाँ है ना। हम मॉडल एक्सिलरी की जानकारी हमें है क्या कि ये हमारे मूड को बताती है भाई, हाँ है ना, ये हमारे मूड को बताती है। इसने कहा है इस समय मैं क्या करना चाहता हूं, यानी कि ये एक्शन किया नहीं है, इस समय जो मैं करना चाहता हूं, तो भैया इन्फिनिटिव से हम क्या बताते हैं, अनफुलफिल्ड एक्शन, जो हुआ नहीं है होना अभी बाकी है, ठीक है, जो हुआ नहीं है होना अभी बाकी है, ठीक है। अब देखो बच्चों, आपको मेहनत करनी है क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स सेवन पे। आपको ये सोच समझ के मुझे बताना है बेटा, इन सेंटेंसेस में इन सभी का इन्फिनिटिव या जेरंड क्या आना चाहिए। बहुत ध्यान से, बहुत प्यार से मेहनत करना, अपने आंसर बताना। मैं कोपचे में खड़ा होके तुम्हारे ऊपर लाइन मार रहा हूं। <laughs> ठीक है, दिमाग लगाना है भाई, दिमाग लगाना है, जल्दबाजी में कोई आंसर नहीं देगा।
अब मैं एक एक करके बातों को समझना चाहूंगा। हम्म बेटा लोग करके चाबी लेके जाना स्टूडियो की, ठीक है ना। यहां क्या लिखा है, इज अ गुड एक्सरसाइज, है ना, ठीक है। अब एक बात बताओ बच्चों, एक्सरसाइज कब होगी? किसी भी काम को करने से पहले एक्सरसाइज हो जाएगी, हाँ या ना? आप कहोगे काम को करने से पहले एक्सरसाइज तो होगी नहीं, एक्सरसाइज कब होगी? जब वो आप एक्शन कॉन्टिन्यूसली कर रहे होगे। इस हिसाब से तो क्या होना चाहिए, जेरंड, हाँ है ना। जब आप ये कॉन्टिन्यूसली करोगे तभी तो एक्सरसाइज मानी जाएगी, अरे हाँ है ना, ठीक है। अब एक बात बताओ सर, यहां पर अगर लिखा हुआ है नीड्स एफर्ट्स, यानी कि किसी चीज के लिए एफर्ट चाहिए, तो एफर्ट चाहिए तो किसी काम को शुरू करने से पहले आप एफर्ट लगाओगे, तो यहां ज्यादा क्या सेंसिबल हो गया, टू वॉक नीड्स एफर्ट्स, ठीक है जी, हाँ है ना। अब क्वेश्चन नंबर सेवन एट को ध्यान से देखते हैं। लिखा है इज अ पनिशेबल ऑफेंस, है ना जी, लिखा है इज अ पनिशेबल ऑफेंस। हाँ भाई एक बात बताओ, किसी इंसान की जेब में बीड़ी या सिगरेट रखी है, बीड़ी जलैले जिगर से पिया, ये फर्जी गाना है, इस गाने में कोई सेंस नहीं है। बीड़ी कोई जिगर से जला सकता है क्या? है भाई नरेंद्र तुम बताओ, दीपक तुम बताओ, क्या बीड़ी कोई किसी के जिगर से जला सकता है? बताओ सोच के, है ऐसी ऐसी धुआंधार तो कोई भैया स्थिति हो नहीं सकती, है ना। अब एक बात बताओ सर, पनिशमेंट तो तब मिलेगी जब आप ये एक्शन करोगे, हाँ है ना, अरे हाँ है ना। इस एक्शन को करने से पहले किसी को पनिशमेंट कैसे दे सकते हो बता भाई, हो सकता है क्या? मैं मान लो भाई किसी का नाम ले रहा हूं, मान, मान लो भाई सोनी भाई, मान लो आपकी जेब में एक बीड़ी रखी है पांच सौ दो का बंडल, ठीक है, आपकी जेब में बीड़ी और माचिस रखी हुई है, तो क्या ये पनिशेबल ऑफेंस हो सकता है? आप कहोगे अरे सर हमने तो बीड़ी ही नहीं पी है, अरे हाँ है ना, ठीक है। <laughs> तो आप कहोगे कि सर हमने जब बीड़ी पी नहीं तो काहे का पनिशमेंट मिलेगा, यानी कि ये तो तब सेंसिबल है तब जब आप भाई साहब ये एक्शन कॉन्टिन्यूसली करोगे, इसलिए smoking is a punishable offence. अब इस क्वेश्चन नंबर एट को ध्यान से देखो, smoke is not allowed here, ध्यान से सोचकर बताओ, है जी, है? तो इसका मतलब क्या समझ में आया, क्या लिखोगे आप भाई साहब? जब आप किसी को अलाउ ही नहीं कर रहे हो तो एक्शन तो कॉन्टिन्यूस नहीं होगा ही नहीं, अरे हाँ है ना, जब आप अलाउ ही नहीं कर रहे हो किसी को, इसका मतलब तो एक्शन तो भी हुआ ही नहीं है। इसी वजह से यहां पर आप लोगों ने क्या चिपका दिया भाई, to smoke is not allowed here. भाई बात समझ में आ गई, आया ना, समझ में आई बातचीत, समझ में आई बातचीत। अब अधिकतर किताबों में अधिकतर शिक्षक, अधिकतर जानकार वो लोग ये मानते हैं कि इन्फिनिटिव और जेरंड दोनों के दोनों नाउन हैं और दोनों एक दूसरे को रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन इनमें कायदे से फर्क है और इनके जो फर्क हैं वो आपके पेपर में पूछे कैसे गए हैं, ये मैंने आपके सामने चार सवाल लिखे हैं। चारों सवालों को बहुत ध्यान से बेटा मेहनत करो प्लीज, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, इन चारों सवालों पर मेहनत करके दिखाओ फटाफट से।
सोच समझ के बनाना बेटा। बना लिया भाई, शाबाश बच्चों। अब इन चारों सवालों के फर्क को सोच समझ के देखते हैं। I saw him blank cross the road. देखो जी, दो संभावनाएं हो सकती हैं। ये एक रोड है, यहां पर एक बुजुर्ग आदमी है, ठीक है ना जी, जिसके लिए हिम यूज हुआ है, ठीक है जी। यहां पर एक बुजुर्ग आदमी है, ठीक है। अब सिचुएशन क्या है, मान लीजिए मैं यहां पर हूं कहीं पर, ठीक है, मैं यहां पर हूं कहीं पर और इस जगह पर मैं बैठा हुआ हूं। चलो मैं अपने आप को हरी राम बना लेता हूं, ठीक है ना जी, मैं अपने आप को हरी राम बना लेता हूं, ठीक है भाई, ठीक है। अब मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ भाई साहब इस बेंच पर, ठीक है ना। मैं दो संभावनाएं समझ सकता हूँ। क्या मैं इस इंसान को रोड क्रॉस करने से पहले भी देख सकता हूँ, यानी कि इसने भी रोड क्रॉस किया नहीं है, करना अभी बाकी है, हाँ है ना। जब एक्शन अभी होना बाकी है तो हमें ये समझ आया, तो इसका मतलब तो ये समझ में आया इस सौ की वजह से हम बेर इन्फिनेटिव चुपचाप लिख सकते हैं। पहली बात होगी सेंसिबल, अरे हाँ है ना। दूसरी बात ये भी तो संभव है सर, दूसरी बात ये भी तो संभव है कि ये इंसान चलकर हो सकता है रोड के कहीं बीच में आ चुका हो और यानी कि रोड को क्रॉस करने का ये एक्शन इंसान कर रहा हो, ये भी तो हो सकता है। दूसरी संभावना भी है, यानी कि इस लिखे हुए पहले ब्लैंक में चाहे आप क्रॉस लिखें चाहे आप क्रॉसिंग लिखें। ध्यान से देखना भाई साहब, ये बेर इन्फिनेटिव है, ये जेरंड है, समझ रहे हैं? यानी कि यहाँ दोनों संभावनाएं हैं, दोनों अपने आप में अर्थ बता रहे हैं। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं भाई साहब? हम्म, अरे क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? ठीक है, ये दोनों बातें अपने आप में संभव हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई किसी तरीके की? अरे कोई दिक्कत तो नहीं है भाई कोई किसी तरीके की? दोनों बातें संभव हैं। अब इस लिखे हुए सवाल पर ध्यान से सोचकर बताना, आई सॉ द थीफ, मैंने आपके सामने चॉइस लिखी, बताओ इन दोनों में से कौन सी चॉइस को आप ठीक मानेंगे? बताओ ध्यान से, दिमाग लगाना भाई। स्नैच कहोगे या स्नैचिंग कहोगे? बेटा आज की क्लास को ध्यान से देखना, ठीक है ना, और कल की क्लास को रिवाइज करना। आपको कल की क्लास में समझ आएगा आखिर वो इन्फिनिटिव्स क्यों आते हैं। बताओ बताओ बताओ, शाबाश। आपने स्नैचिंग कहा, बताओ जरा स्नैचिंग ही क्यों सही है? इस सवाल की बात कर रहा हूं, कुछ नालायक इंसान इसका आंसर बता रहे हैं, पक्के नशेड़ी हैं भाई। मैं इसका आंसर पूछ रहा हूं, अरुण बाबू इसका आंसर बता रहे हैं। बेटा कौन सा नशा करता है तू? राधे भाई कह रहे हैं जी स्नैचिंग होना चाहिए बिकॉज चेन खींचने का काम बाद में नहीं हो सकता। थोड़ी सी बात गलत है, थोड़ी सी बात चचती है। स्नैचिंग आंसर ठीक है, लेकिन सोचने की बात यह है कि स्नैचिंग आंसर ठीक क्यों है। एक बात बताओ ध्यान से सोचकर, आपको कैसे पता चला, आपको कैसे पता चला वो इंसान थीफ है? आपको कैसे पता चला वो इंसान थीफ है? अरे तभी तो पता चलेगा जब कोई इंसान ये एक्शन कर रहा होगा, आया ना। मान लो आपके सामने बहुत सारे लोग खड़े हुए और एक इंसान बिल्कुल चुपचाप खड़ा हुआ, आपको कैसे पता चलेगा वो थीफ है? थीफ का तो तब पता चलेगा ना जब वो थीफ करने का कोई एक्शन करेगा, हाँ है ना। इसी वजह से यहां पर स्नैच किसी भी तरीके से ठीक नहीं है। क्या कहना सेंसिबल है? स्नैचिंग कहना सेंसिबल है। यूं दिमाग लगाना है भाई साहब पेपर में, ठीक है ना। फर्जीवाड़ा नहीं चलेगा बेटा, इसलिए मैं कह रहा हूं आओ कभी Verb एडवांस में, दिमाग घुमा देगा पाकिस्तान में, समझ रहे हैं? कितना ही दूर तक दौड़ लो, Verb एडवांस जिसने सॉलिड तरीके से पढ़ा उसे पता चलता है कि भाई साहब इसके अंदर असली जज्बा है सीखने का। खामखा लोग Verb मैथ एडवांस मैथ से डरे बैठे हैं या Verb एडवांस नचाने की क्षमता रखता है आपको। अब इन दोनों सवालों को ध्यान से समझना, इलेवन ट्वेल्व का आंसर अब बताना।
कविता को यहाँ पास्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन नजर आ रहा है, हद है भाई। पास्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शन कौन सा होता है बेटा, बता कविता। अब इस दोनों के दोनों सवाल को देखेंगे। Everyone heard him blank a lie, ठीक है ना जी, यानी कि जब लोगों ने सुना, जब लोगों ने सुना तो सुनाई तो तब देगा ना जब कोई इंसान ये काम कर रहा हो भाई, हाँ है ना। जब सुनाई देगा इस सेंटेंस के हिसाब से, तो ये जब सुनाई देगा जब ये एक्शन हो रहा हो, हाँ है ना भाई। झूठ आपकी कब पता चलेगी, जब आपने कुछ बोलने का एक्शन किया, सामने वाले ने सुना, तब कहा भाई झूठ बोल रहा है, अरे हाँ है ना। तो इस हिसाब से तो यहाँ पर क्या कह देना सेंसिबल हो गया भाई, टेलिंग कहना सेंसिबल हो गया। सेंटेंस नंबर ट्वेल्व को ध्यान से देखो, सेंटेंस नंबर ट्वेल्व को ध्यान से देखो, यहाँ लिखा नोबडी, अब भाई साहब किसी इंसान ने सुना ही नहीं। सेंटेंस ट्वेल्व में क्या हो गया भाई, किसी ने सुना ही नहीं। जब किसी इंसान ने सुना ही नहीं है, जब किसी इंसान ने सुना ही नहीं है, इसका मतलब बोलने का एक्शन हुआ ही नहीं है, अरे हाँ है ना। इसी वजह से बेर इन्फिनिटिव लेकर चलोगे, कहानी खत्म हुई, अरे हाँ है ना। ठीक है, दो सवाल फिर दे रहा हूं, चल भाई दिमाग लगा इन तीन सेंटेंसेस पर। आज यही समझना है आप लोगों को, इन्फिनिटिव और जेरंड में बेसिकली क्या फर्क होता है, इन्फिनिटिव और जेरंड में क्या फर्क होता है।
बन गई बात। चल तो भाई अब क्वेश्चन नंबर इस बात पर ध्यान देखते हैं क्या कहता है। He stopped blank when he saw his father. तो इस मामले में क्या समझ में आया? इस सिचुएशन को वास्तविक रूप से महसूस करके देखो। ही नाम का कोई इंसान है, ठीक है ना, उसके पिता सामने से आए, उसके पिता सामने से आए, तो अब वो ऐसा तो होगा नहीं, ऐसा तो वो होगा नहीं कि भाई साहब सामने से पिता आ रहे हैं तो वो इंसान रुका कि चल बेटे अब सिगरेट निकालते हैं और बाप को बाप होने का एहसास दिलाते हैं। सेंसिबल ही नहीं है। ये तो बात तब समझ में आ रही है कि भैया आपके पिता सामने आए, ठीक है। चलो पहले इन दोनों इन इन इस बात को ध्यान से समझते हैं, ये क्या कहना चाहता है। ही स्टॉप्ड स्मोकिंग, इसका मतलब क्या हुआ? वो इंसान धूम्रपान कर रहा था, यहां पर कॉन्टिन्यूस है ना भैया, वो इंसान धूम्रपान कर रहा था, उस इंसान ने इस एक्टिविटी को रोक दिया, यानी कि बीड़ी या सिगरेट पीने की एक्टिविटी को रोक दिया, ये एक्शन कॉन्टिन्यूसली चल रहा था। पहली बात हुई। अब दूसरी बात का मतलब क्या समझ में आया? ही स्टॉप्ड टू स्मोक, इसका मतलब क्या हुआ? वो इंसान चले जा रहा था और वो चलता चलता रुका, किस लिए? ताकि वो स्मोक कर सके, यानी कि बीड़ी या सिगरेट पी सके। दो अलग अलग अर्थ समझ में आए, दो अलग अलग समर्थ अर्थ समझ में आए, हाँ है ना। मैं इस बात को स्मोक की जगह हटाकर कुछ और भी कह सकता हूं। मैं आपको यह भी कह सकता हूं ही स्टॉप्ड टू टॉक, इसका मतलब वो कुछ और काम कर रहा था, वो काम करते करते रुका ताकि वो बात कर सके, ठीक है। और अगर मैं कहता हूं ही स्टॉप्ड टॉकिंग, इसका मतलब वो इंसान कुछ और नहीं, एक्चुअल में बात ही कर रहा था और उसे उसने रोक दिया। दोनों का फर्क समझ आया? यही फर्क, यानी कि यहाँ दोनों के दोनों कॉन्टेक्स्ट अपने आप में सही है। अब इनके फर्क को हम सेंटेंसेस पर लगाते हैं। लिखा है he stopped smoke when he saw his father. अरे भाई साहब सामने जब बापू आए तो इसका मतलब समझ में आया कि भाई साहब अपना लगे पड़े थे, अपना लगे पड़े थे भाई साहब टार्जन का बंडल लगा के, ठीक है। बापू सामने आया तो भाई साहब तुरंत बुझा दिया, अरे बापू मारेगा भैया, हाँ या ना। पहली बात समझ में आई, ठीक है। दूसरी बातचीत को देखते हैं।
ही स्टॉप्ड ब्लैंक, आगे क्या लिखा है, as the doctor advised him, आगे लिखा डू सो। एक बात तो समझ में आ रही है, यहां पर डू का मतलब क्या हुआ, किसी डॉक्टर ने उस इंसान को एडवाइस किया कि भैया रहने दे, भैया रहने दे, अब और मत उड़ाव धुएं को। इसका मतलब ये समझ में आया वो इंसान लगातार सिगरेट पीने का काम कर रहा था, डॉक्टर ने उसे सलाह दी है। तो जब डॉक्टर ने उस इंसान को सलाह दी है तो किस लिए सलाह दी है, ताकि वो इंसान ये काम ना करे। तो भैया काम करना अभी बाकी है, है ना, तो एडवाइस क्या है, भैया ऐसा ना करे, ठीक है ना जी। डॉक्टर ने उसे एडवाइस किया है, as the doctor advised him, ठीक है जी। बात समझ में आ रही है? हाँ भाईजान, बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है बेटा, क्लियर होगी बातचीत? अब डिफरेंस समझ में आ गया? अब आप लोगों को कसम है अपने चाहने वालों की, ठीक है ना, घर पर आज अपनी नॉन फाइनाइट की शुरुआत से, यानी कि इन्फिनिटिव का शुरू से देखना है, यहां तक देखना, आपको फर्क समझ में आ जाएगा, ठीक है ना जी। क्लियर है, समझ गए बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? चलो अब थोड़ा सा आगे लेके चल लेते हैं इसी बातचीत को, ठीक है ना। जेरंड की खास बात आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है ना। चलो आपकी प्रीवियस नॉलेज को थोड़ा सा रिवाइज करने की कोशिश करते हैं। देखो भाई, मैंने आपके सामने तीन सवाल लगाए हैं, ठीक है जी। आपकी कसम ले ले, मेरी कसम ले ले यार, हम कौन सा चाहते हैं अमित भाई, तुम्हारी कृपा से अगर हम लोग जल्दी मर गए तो बहुत ही अच्छी बात है मेरे भाई। कौन कमबख्त जीना चाहता है घुट घुट कर, हम तो मरना चाहते हैं तुम्हारी यादों में।
अब थोड़ा सा इस बात को समझने का काम करते हैं। देखो बच्चों, इस लिखे हुए सेंटेंस में रवि इज गुड, आप लोगों को एक चीज पता है और वो क्या कि सर गुड के साथ तो हम एक प्रेपोजिशन यूज करते हैं, क्या? एट। भाई हाँ है ना, गुड के साथ हम क्या यूज करते हैं भाई? प्रेपोजिशन हम एट यूज करते हैं भाई, हाँ है ना, ये चीज तो हमें पता है। अब हमें एक दूसरी बात और भी याद आती है, क्या कि सर प्रेपोजिशन तो हम तब यूज करते हैं जब लिखा हुआ हमारे सामने कोई भी इसके बाद नाउन या फिर प्रोनाउन यूज हो। क्या मैं ठीक कह रहा हूं? हमें इसके ठीक बाद लिखा हुआ नजर आए क्या चीज, या तो कोई नाउन या फिर कोई प्रोनाउन, यही चीज तो वैलिड हुई। या तो लिखा नजर आए नाउन या फिर लिखा नजर आए क्या चीज, प्रोनाउन, हाँ या ना। अब आपको एक चीज पता है क्या कि भाई ये जो हमारे सामने लिखा है टू सिंग, ये अपने आप में इन्फिनिटिव है। अरे हाँ है ना, है ये अपने आप में क्या चीज इन्फिनिटिव है, तो ये भी अपने आप में नाउन। लेकिन अगर आप इस इन्फिनिटिव को ध्यान से देखोगे तो इस इन्फिनिटिव में इस फर्स्ट फॉर्म ऑफ Verb से पहले टू लिखा हुआ है तो प्रेपोजिशन ही, हाँ है ना। अब दो बातों की लड़ाई होगी भाई, क्या प्रेपोजिशन ये हो गई अपने आप में, इन्फिनिटिव में प्रेपोजिशन ये हो गई, ये तो दोनों एक साथ टकरा के मर जाएंगे, हाँ है ना। इसीलिए कई विचारक ये मानते हैं कि किसी भी लिखी प्रेपोजिशन के बाद आपको जब नाउन लिखना है तो इन्फिनिटिव को हटाकर आप जेरंड वाले नाउन को यूज करेंगे, ज्यादा समझदारी होगी। ठीक है, ज्यादा समझदारी क्या हो गई कि जब आप लोगों को प्रेपोजिशन के बाद किसी भी नाउन को लिखना है, ठीक है ना जी, जब किसी भी नाउन को लिखना है तो आप एक काम करेंगे, आप इसके ठीक बाद इन्फिनिटिव वाले नाउन को ना लिखें, इन्फिनिटिव वाले नाउन की जगह आप यूज करने का काम करें किस चीज को, जेरंड को। ठीक है भाई, बात समझ में आ गई मेरे भाई, आया ना? ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू पर मेहनत करते हैं मेरे बच्चों। लिखा हुआ क्या है, she is confident to win this match. सवाल को अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको याद आएगा सर कॉन्फिडेंट के साथ हम ऑफ यूज करते थे, हाँ है ना, कॉन्फिडेंट के साथ हम प्रेपोजिशन ऑफ यूज करते थे, हाँ है ना। अब कॉन्फिडेंट के साथ जब ऑफ हम यूज करते हैं तो बात समझ में क्या आई कि सर फिर तो इस नाउन वाले Verb को हटा लो और इसके जगह हम जेरंड यूज कर लेते हैं, भाई हाँ है ना। और ये भी अपने आप में क्या है, नाउन। भाई बात कुछ समझ में आई कि नहीं आई, हाँ या ना? ठीक है भाई, अगले सवाल को देखने का काम करते हैं। संजय इज एक्यूज्ड। आपको एक चीज पता है सर, एक्यूज्ड के साथ तो हम प्रेपोजिशन ऑफ यूज करते हैं, हाँ है ना। अब प्रेपोजिशन ऑफ के बाद हमें नाउन की जरूरत है तो टू किल को हटाकर हम लोगों ने क्या चीज को यूज करने का काम किया, किलिंग, भाई हाँ है ना। किसी को कोई दिक्कत, घबराहट, परेशानी है तो बताओ जरा।
ठीक है, तो आज हम लोगों ने एक और प्यारा सा लॉजिक सीख लिया है, और वो क्या लॉजिक है? हम किसी भी लिखे हुए प्रेपोजिशन के बाद इन्फिनेटिव को नहीं, हम जेरंड को यूज करते हैं। यहां तक बात समझ में आई भाई? ठीक है, अब यहां तक की बात को अच्छे से प्लीज आपसे विनम्र निवेदन है, आपसे विनम्र निवेदन है, ठीक है। अच्छा, अगर आप चाहो तो मैं क्लास आगे भी कंटिन्यू कर सकता हूं, या फिर पहले यहां तक की बात को अच्छे से रिवाइज करोगे? बताओ जरा, बताओ जरा। बहुत ही अच्छे से समझ आया है ना? ना ना ना, आपको अच्छे से समझ आया है, ये आपके प्रयास हैं। आप अगर अपनी क्लास को अच्छे से रिवाइज करते रहोगे, बार बार देखोगे, तो आपको बहुत प्यार से इस चीज को समझने।